नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 2023 के बारे में। 17 अप्रैल 2023 का दिन आप सभी के लिए किस तरह से जाने वाला है, कौन सी वैदिक रेमेडीज आज आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, साथ ही साथ आज के दिन में कौन सा रहेगा गोल्डन विश टाइम और क्या है आज का वास्तु का उपाय, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर दिन का स्ट्रक्चर किस तरह से यहाँ पर जाने वाला है। देखिए, जो दिन रहेगा सोमवार का दिन रहेगा और काफी ज्यादा स्ट्रगलिंग दिन यहाँ पर आपका जाता हुआ नजर आएगा। मतलब कि सुबह से ही यहाँ पर देखा जाए तो टेंशन और तनाव का माहौल कहीं ना कहीं बन सकता है या फिर वर्कलोड काफी ज्यादा हो सकता है। सोमवार का दिन है और ये सोमवार आसान सोमवार नहीं है। आप ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं ऑफिस की वजह से या फिर कलीग्स की वजह से आपका मूड खराब हो सकता है और वर्क प्लेस पर एनवायरनमेंट जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा गर्मा गर्मी वाला रह सकता है। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। इस वजह से आप सभी को अपने ऑफिस में, अपने वर्क प्लेस पर बहुत ज़्यादा शांत रहने की ज़रूरत है और आराम आराम से अपने काम को करने की ज़रूरत है। आज के दिन में अपनी वाणी पर पूरी तरह से संयम रखिएगा और अपनी सेहत को लेकर के थोड़ा सा ध्यान रखने की यहाँ पर ज़रूरत है। ब्लड प्रेशर की बीमारी अगर ऑलरेडी है तो आज के दिन में थोड़ा ज़्यादा सावधानी रखने की यहाँ पर ज़रूरत है, क्योंकि कहीं ना कहीं ब्लड प्रेशर की वजह से आपको परेशानियां हो सकती हैं। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो जो दिन रहेगा ये धीरे-धीरे आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा। मतलब कि आज का दिन जरूरत से ज्यादा लंबा लगता हुआ नजर आएगा, काम बहुत धीरे-धीरे बनते हुए नजर आएंगे, फ्रस्ट्रेशन थोड़ी सी ज्यादा रहेगी। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। तो आप सभी को बहुत ही ज्यादा समझदारी के साथ इस दिन को आगे निकालने की जरूरत है। इसके अलावा यहां पर देखा जाए तो इस दिन में एक चीज का और विशेष ध्यान रखना है, पैसों के लेन देन में आज के दिन में बहुत ज्यादा सावधानी रखनी है। पैसा किसी से लेना नहीं है, किसी को देना नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, अगर आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आज का दिन आप सभी के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है, प्लस आने वाला साल भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। आने वाले साल में आप सभी को कई तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। इस वजह से आज के दिन ही आप अपने आने वाले साल को कैसे डिजाइन करते हैं वो बहुत ज्यादा निर्भर करता है। हाँ, कुछ अच्छी चीजें आपके साथ होते हुए जरूर दिखेंगी, जैसे कि अगर आप सभी अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप सभी को कहीं ना कहीं फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ अगर आप सभी कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो भी आप सभी को कहीं ना कहीं अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल जाएंगे। सरकारी नौकरी की तैयारी, तैयारियां कर रहे हैं तो काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और स्टूडेंट्स के लिए काफी ज्यादा संघर्षपूर्ण साल यहां पर जा सकता है।
अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन सी राशि, कौन सा नंबर, कौन सा अल्फाबेट आज के दिन में फायदे में रहेगा। देखिए यहाँ पर देखा जाए तो फायदे की जब हम बात कर रहे हैं तो राशियों में सबसे पहले अगर हम नाम देखें यहाँ पर तो आता है आपका मिथुन राशि का। इसके अलावा सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, कुंभ राशि और मीन राशि के लिए समय कहीं ना कहीं पॉजिटिव यहाँ पर जाता हुआ दिखाई देगा। नंबर्स में बात कर लें तो नंबर एक, नंबर चार, नंबर पांच और नंबर सात के लिए आज का ये दिन काफी शानदार दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहां पर देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में C, D, F, M, G, J, K, P, S, T और वी आप सभी को आज के दिन में काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल जाएंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में आप सभी को कौन सी वैदिक रेमेडीज का इस्तेमाल करना है जिसको करके आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा अच्छा बना सकते हैं। देखिए आज का ये जो दिन है ये कुछ चीज़ों में बहुत ज़्यादा अच्छा भी है, जैसे कि अगर आप अपनी गलती को मान करके सॉरी फील करना चाहते हैं, रिग्रेट करना चाहते हैं, पछतावा करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। रिलेशनशिप में किसी भी तरह की लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, परिवार में मानसिक तनाव काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, आपके बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं, या फिर किसी भी तरह के ऑफिस में कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी है, एक महत्वपूर्ण उपाय जो कि आज के दिन में आपको करना है, अपने घर के मंदिर में आप सभी क्या करें, एक घी का दिया प्रज्वलित करिएगा और शिवाष्टक का एक पाठ आता है वो आप आज के दिन में जरूर से कर लीजिएगा। इसे आप सुबह भी कर सकते हैं और शाम को भी कर सकते हैं। जब आप ये पाठ कर रहे हैं तो अपनी परेशानियों को मन में दोहराते रहें कि ये पाठ आप क्यों कर रहे हैं। पारिवारिक संबंध अच्छे बनाने के लिए कर रहे हैं, पति पत्नी के संबंध अच्छे बनाने के लिए कर रहे हैं, ऑफिस की परेशानियों को दूर करने के लिए कर रहे हैं, या फिर किसी भी तरह की रुकावटों को दूर करने के लिए कर रहे हैं। ये पार्ट काफी ज्यादा पावरफुल पार्ट यहां पर दिखाई देता है। तो इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि शिवाष्टक का पाठ यहां पर कर लीजिए या सुन लीजिए, आज के दिन में बहुत अच्छा फायदा देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर घर के आसपास कोई शिव मंदिर है तो जाकर के दर्शन करके जरूर आइएगा, शिवलिंग पर जल जरूर चढ़ाइएगा, ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा और आप सभी को बहुत अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आज के दिन में अगर घर के आसपास शमी का पौधा या फिर बेलपत्र का पौधा है तो वहां पर जल जरूर चढ़ाइएगा और अपने ईश्वर से प्रार्थना जरूर करिएगा कि आपकी सारी परेशानियां दूर हो और आपका काम आराम से बनता जाए। ये छोटा सा उपाय है, बट करके इस उपाय से आप सभी बहुत अच्छा फायदा उठा सकते हैं। तो इस उपाय का विशेष तौर पर लाभ ले, ले लीजिएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज का एंजल नंबर कौन सा है जो आपके लिए काफी शानदार रहेगा। आज का एंजल नंबर रहेगा आपका seven three six six five. बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज का ये नंबर आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छे रिजल्ट्स देने का काम करेगा और साथ ही साथ नए रास्ते बनाने में आप सभी की मदद करता हुआ नजर आएगा।
आज के दिन में जो अफर्मेशन है ये भी आपके लिए काफी ज्यादा शानदार रहने वाला है। आज का अफर्मेशन नोट कर लीजिएगा please. Every day is a new opportunity for me. ये बात आपको यहां पर बोलनी है कि every day is a new opportunity for me. और अगर आप आज के दिन में फोकस करना चाहते हैं तो आप बोल सकते हैं कि एवरी डे की जगह today, today is a new opportunity day for me. आप ये भी उसको दोहरा सकते हैं। चॉइस आपकी है कि आपको कैसे अपने अफर्मेशन को अपने लिए काम में लेना है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहां पर आज के गोल्डन विश टाइम के बारे में। क्या है आज का गोल्डन विश टाइम जो कि आप सभी के लिए शानदार रहेगा। समय आज जो दोपहर का समय है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण समय है। बारह बजकर पांच मिनट से लेकर के एक बजकर तीस मिनट तक का समय काफी शानदार समय है। इस समय में आप सभी कोई भी जरूरी काम कर सकते हैं, कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस ले सकते हैं, किसी भी मीटिंग को अटेंड कर सकते हैं। आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में कौन सा वास्तु का उपाय आपको करना है जो आपके लिए और भी ज्यादा शानदार रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का वास्तु का उपाय, सबसे पहली चीज आज के दिन में वास्तु के लिए हम दो चीजों पर फोकस ज्यादा करेंगे। पहली चीज, घर में किसी भी तरह की पानी की स्मेल नहीं आनी चाहिए, पानी की गंदगी नहीं जमनी चाहिए, पानी कहीं पर इकट्ठा नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। घर में जहां कहीं पर भी पानी आपका इकट्ठा होता है तो उस पानी को जल्दी से हटा दें और पानी वाली जगह को सूखा रखें। आज के दिन में खासकर सूखा रखें तो काफी ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, आज के दिन में अपने वॉशरूम्स को आप पूरी तरह से क्लीन रखिएगा, साफ सफाई कर दीजिएगा और वहां पे कुछ फ्रेगनेंस थोड़ी सी रख दीजिएगा। इससे आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और ग्रहों के दोष दूर होते हुए नजर आएंगे और आप सभी के जीवन में सुख और शांति महसूस होते हुए नजर आएगी। तो छोटे-छोटे से उपाय है, ये कर लीजिएगा जिससे कि आपका दिन अच्छा जाएगा और ओवरऑल आप अपने आप को बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।